माइ दियर स्टुदेंस इन दप्रेजेंट वीडियो में आपको है विचुवल एक्षन से सम्मंधित रूल्स के बारे में पढ़ाने जा रहा है करते हैं अध्या उनका प्रियोग करते हैं अध्या रूल्स आप है विचुवल एक्षन का अर्थ स्वाभाविक कार्ज से हैं अर्था जो हम नेचुरल काम करते हैं स्वाभाविक हम जैसे कुत्तों का काम भौकना है तो यह क्या है नेचुरल है या हम इसे हविचुवल एक्षन कहेंगे अध्युवल एक्षन मीन्स एक्षन रिलेटिद टो हैविट और नेचर नेचर सुभाव आदत या स्वभाव से सम्मंदित जब कोई एक्षन प्रकट होता है तो इसका मतलब होता है हविचुवल एक्षन इसका भी रूल है a are common नावठ इन प्लूरेल नंबर विदावट आ आठिकल्स प्रियोग विन infected के अता त Overwatch आर्टिकल दी बिना आर्टिकल दी के प्रियोग करते हैं तो इससे हविचुवल एक्षन प्रकट होता है हम ट्रांसलेटन के माध्यम से अभी उदाहन देकर के प्रकट करेंगे इस पर्ष्ट करेंगे तो क्या है common noun in plural number without article so habitual action अर्थाद बहवचन के common noun से पहले आर्टिकल दी का प्रियोग न करने से हविचुवल एक्षन प्रकट होता है और इसी की इंगलीज में लिख दिया common noun in plural number without article so habitual action तो इस प्रकार से common noun का यदि subject है तो habitual action प्रकट करने के लिए हम article का प्रियोग नहीं करेंगे और यदि proper noun है तो rule number two में दर्साया है प्रापर noun की आदब habitual action प्रकट करने के लिए present tense में is accustomed और past tense में used to अत्वा इहूड का प्रियोग करते हैं और negative के लिए did not used to का प्रियोग करते हैं बच्चों यदि proper noun के माध्यम से habitual action प्रकट करना है तो उसके लिए हम accustomed to का प्रियोग करते हैं और past tense में used to अत्वा प्रियोग करते हैं और negative के लिए did not used to का प्रियोग करते हैं once again यदि proper noun के माध्यम से habitual action प्रकट करना है तो present tense में is accustomed का प्रियोग करते हैं और past tense में used to अत्वा would का प्रियोग करते हैं और negative के लिए did not used to का प्रियोग करते हैं तो बच्चों यह दोनों rules अच्छी तरीके से समझ में आ गये होंगे अब हम इनको उदाहन के माध्यम से प्रकट कर प्रकट करते हैं इस प्रस्ट करते हैं एक्जम्पेल सा फस्ट रूल बच्चों फस्ट रूल है यदि कामन नाउन प्रियोडर नंबर में habitual action प्रकट करता है तो उस कामन नाउन से पहले आर्टिकल दी का प्रियोग नहीं करते हैं जैसे एक्जम्पेल बच्छी आकास में उड़ा करते हैं तो यहां दी बड्स नहीं लिखा और यदि लिख दिया तो क्या है दब बड्स प्लाइन दा एर अताथ पक्छी आकास में उड़ते हैं यह लिख दिया नाट हविच्वल एक्षण ता छाभी सिक्षा करते हैं। से भाई नहीं से पहले दी नहीं का प्रियोग किया इसलिये यें hundred है और लड़के सोर मचाते हैं तो अंतर बिल्कुल इस पास्ट हो गया है कि हम है वाले सेंटेंस में कामन नाउन से पहले दी का प्रियोग नहीं करते हैं अब सेकेंड रूल एक्जाम्पिल्स अर्थात प्रापर नाव में प्रजेंट में है विच्जूल एक्सट्ट सो करने के लिए इज अकस्टम्ड टू का प्रियोग करते हैं पास्टेंस में यूज्ट्टू या वुड़ का प्रियोग करते हैं और निगेटि में डिडिन प्रति दिन यहां नहीं आया करती थी तो इन एक्जांपिल से इस पस्ट है कि प्रापर नाउन में करने के लिए प्रजेंट में अकस्टम्ड टू पास्ट में इस्टू या भुड और निगेटिम में डिड नाट इस्टू का प्रियोग करते हैं तो बच्चों मैं आशा करता हूं कि यह हैविच्वल एक्षंस वाले सेंटेंसे आपको समझ में आ गए होंगे प्रक्टिस करें कंप्रीशन के लिए तयारी करें और एक आग्रे है कि वीडियो को सब्सक्राइब करके लाइक जरूर कर दिया करें थैंक यू